सो गैस बात करने वाले ही ओपो की ColorOS 12 और Android 12 अपडेट की बारे में ओपो ने अपने काफी सारे स्मार्टफोन के लिए ColorOS 12 का और Android 12 का स्टेबल अपडेट रोल आउट कर दिया है और ऐसे में दोस्तों ओपो ने बताएं कि इस क्वार्टर यानि की सेकंड क्वार्टर के अंदर इन इन स्मार्टफोन को Android 12 का अपडेट देखने को मिलेगा तो ऐसे में ओपो कौन से कौन से स्मार्टफोन के लिए इसी एप्रेल म कीजिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और यहां पर बात करने वाले हैं ओपो के कलरोज 2L और Android 12 अपडेट की बारे में ओपो ने अपने कौन से कौन से स्मार्टफोन के लिए इन दोनों ही का अपडेट रोल आउट कर दिया है अगर आपके पास इन में से कोई भी स्मार्ट फॉन है तो डिफिनेटली यह दोनों और अपसाओ कर सकते हैं उसके बात करते हैं इसी अप्रेल 2020 के अंदर स्जोडे 2022 के अंदर कौन से स्मार्ट फॉन के अंदर आपको एपडेट देखने को मूलेंगे तो दोस्तों यहां पर ओपो ने कंप्लेट बताया कि इस मंत में हम इन Smartphone को update roll out करेंगे तो दोस्तो यहांपर सबसे पदना स्मार्टपोन आता है इस मंत में कौन से Smartphone को update देखने को मिलेगा तो दोस्तोव Oppo F19 और F19S इसको 8 April के दिन आपको stable update देखने को मिल चुका है उसके बाद धूस्तोव यहाँपर Oppo F70 और दोस्तो F70 Pro इन दोनों स्मार्टफोन के अंदर आपको 14 अप्रेल को अप्डेट देखने को मिल चुका है उसके बाद दोस्तो OPPO A53 जो कि 5G स्मार्टफोन है उसके अंदर आपको 19 अप्रेल को अप्डेट देखने को मिलेगा उसके बाद दोस्तो ओपो रेनो 3 प्रो जिसको 26 अप्रेल को उसके बाद दोस्तो आपको मैक के अंदर भी काफी सारे स्मार्टफोन को अपडेट देखने को मिलेगा जो कि A76 स्मार्टफोन है उसी स्मार्टफोन को उसके साथ दोस्तो ओपो के और भी ऐसे स्मार्टफोन है ज उसके बाद दो ओपो रेनो 4 प्रो उसके अंदर भी आपको अपडेट मिलेगा उसके बाद ओपो F19 प्रो प्लस उसके बाद ओपो A74 5G उसके बाद ओपो A53S 5G स्मार्टफोन इन से भी स्मार्टफोन के अंदर ओपो बहुत जल्दी आपको कलर आवस 12 का और अंडॉइड 12 का अंदलप अगर दोस्तु बात करें इनके बीटा अपडेट के बारे में तो इन समार्टफोन के अंदर आपको बीटा अपडेट मिल चुका है क्योंकि काफी कम बीटा यूसर जॉइन के कारण आपको इतनी इन्फॉरमेशन नहीं पता है कि क्या बग्ज और क्या इसईूज ColorOS 12 और Android 12 अपडेट के बाद आपको देखने को मिलेगी बर दोस्तों काफी कुछ improvement के बाद ही आपको ये stable update देखने को मिलना है और दोस्तों बहुत जल्दी आपको इसका जो update मिल जाएगा और उसके बाद भी आपको एक bug fixing वाला और improvement वाला भी update देखने को मिलेगा ओपो के ColorOS 12 का और Android 12 का बाकी दोस्तों ओपो का आपके पास कौन सा smartphone है नेचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर देना इस वीडियो में यहीं तक ओपो अपडेट्स के बारे में अगर वीडियो कुछ भी अच्छा लगा तो यार लाइक कीजिए और वीडियो नहीं है तो यार चैनल को जोरू से सस्क्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए थैंक्यू